स्वागत है आप सुभी का एक बार प्रिसी सत्याक्रा राष्टी हिंदी सप्ताइश समाचार प्रफट प्रफट प्लस यूटुब चैनल पे आज मैं जिस जगह पे खड़ा हूँ वो मिर्जियापूर जनपत का एक ऐसा जगह है जिसको लोग जानते हुए भी इग्नोर करते हैं मैं आपको अपनी के माधिर से बता दू आज मैं उस जगह पे खड़ा हूँ जो मिर्जियापूर जनपत का एक माना जोना अस्थान है जैकर खला जैकर खला जहां पे भगवान की उपाजी दी जाती है स्वामी स्री अलगरान महराज जी का वो एक पवित्र अस्थान है जहां पे उनके सिस है त्री भवान जी महराज का एक मठ है यहां पे आज क्रिसूल अस्थापना के दिवस पे मानित्री भवान महराजी के माधम से आज उनका एक कारकर रखा गया है क्रिसूल अस्थापना दिवस आज उस अस्थापना दिवस पे जैकर के धरती पे विशा सुनने के लिए उनका शिवात पाने के लिए और उनके मात्र एक छड़ को दर्षण करने के लिए और कैमरे के मादन से आपने देखा भी होगा कि यहां पे तमाम जंता और तमाम घ्रीड उकत्रत हुई है कि यहां पर कुछ लोगों से वारदा लाब करूँगा कि क्यों यहां पर इतना जेल इकाथा हुई है और क्यों यह पर लोग अधि जो विए है पी जैकर कला में आयो सब्दारा कर आई है जिनके उपलक्स में ये कारकर लखा गया है और उन्हीं के दोस्टन के लिए यहाँ पेगाउनasem पब्लिक एक पुए है और यहां पर उनका दोशन करेंगे लोग यहां पर उनके दोशञन से अपने आपको धन अकितात करेंगे करें रहें कैमरे के मारजन से ये प्रवजन हो रहा है जैसे ही स्वीया महराजिका आगमन होता है वैसे भी इनके यहां से कारकरम स्टार्ट हो जाएगा यह जो आप देख रहे हैं भी यह स्वामी अग्रान महराज के प्रवचल को सुनने के लिए आए हैं अभी तक जो प्रवचल दिया जा रहा है उनके सिस्के माधम से दिया जा रहा है मानी भावन महराज के माधम से यह वो अस्थान है जा पर हर एक तपस्वी हर एक ब्रुसंत समागम के लोग होते हैं वहां पर आते हैं और यहां आने के बाद अपने आपको कितार्थ मानते हैं अपने आपको पूर्ण का भागी मानते हैं आप कारें के माधम से देख रहोंग कि प्रबजन को सुनने के लिए यहां पी दिली कठा हुई है अभी मैं आपको और अंदर लेके जाओंगा जो कि विशाल भंडारे का आयोजिन किया गया है वहां पे तमाम भक्त घर भंडारे का प्रसाद घर्ण कर रहा है कि यहां पे धावन महराजी का प्रबजन चल रहा है और प्रबजन के मादन से वो लोगों को दिशान देत रहे कि अपने मानो जीने किस तरीके से लोगों को पत पे चलना है या किस तरीके से अपने मानो जीने को धन्य करना है अपने कैमरावन से यह फिर से लोगों को दिखा दे और यहां पे जो भावान महराजी का कारकम चल रहा है प्रबजन का वो लोग उसको बाया सांधीपूर धंग से दुश्का रसा सौदन कर रहा हैं इसके बाद मैं आपको भंडारी को ओर लेके चलूँगा जा इतने महराज भावन नंद जी के महराज का यह रहने का अस्थान है यानि कि उनका गुर्कुट जो कहा जाता है उनका जो मठ कहा जाता है जा उनका जो कुडी कहा जाता है यह उनका आस्रम है आप कैमरे के माधन से देख रहे हैं कि आस्रम को किस दिके से सजाया गया है मानो एक द मतरब मनाया जाने वाला है आज उन्ही के उपलक्ष में इस आस्रम को पुलों से पजाया गया है क्योंकि अभी कुछ उच्छान मात्र के बाद भावननन्द महराजी का आगवन होने वाला है उसके बाद लोक उनके अमरित बचन या अमरित बचन के माज़न से उनके आप कैमरे के माज़न से देख भी रहे होंगे कि इसमें लगभग 500 से 800 प्रसाद कतारबद होके लाइन में सांति पुरो ढंक से बैड़ के महराज जी के भंडारे का प्रसाद गहड कर रहा है मैं अपने कैमरे मैं से चाहूंगा कि चार और का एक बार लोकेशन दिखा दिया जाए कि लगभग कितने लोग इसमें कतारबद होके महराज जी के भंडारे का प्रसाद नहां कर रहे हैं चार और का लोकेशन दिखा दिया जाए उसके बाद मैं भंडारे में लगे हुए जो कारकरम के कारकरता गड़ है मैं उनसे बात करूँगा और उनसे ये पूछूँगा कि ये कारकरम कितने साल से अनवरत होता आ रहा है अभी आप कैमेरे के मार्दम से उस जगह को देख रहा है कितने लोग यहां पे मैं आपको दिखाऊंगा कि यहां पर जो अनवरत कारकरता गड़ लगे हुए हैं मैं उनसे वारता लाब करूँगा ये जो कारकरम हो रहा है यह लगवा कितने साल से अनुरत चला रहा है या किस उपलक्ष में आज भंडारे का आयोजन किया गए है मैं उसको भी दिखाऊंगा अभी मैं कुछ यहां पे कारकरता बंद लगे हुए है मैं उनसे वाता लाब करूँगा और उनसे जानूँगा कि यह जो सारा कारकरम चल रहा है यह कितने साल से चल रहा है और कितने मैं यहां पे कुछ कारकरता गड़ है जो कि प्रसाद बित्रा का कारकरम को संभाले हुए है मैं इसे वाता लाब करूँगा कि यहां की क्या भी सिस्ता है और यह कितने साल से इस कारकरम का आयोजन किया जा रहा है और क्या यहां की मेन खास्यत है सर मैं आपका पर्चे जाना च आयोजन हो रहा है इसके पीशे क्या रहा से है यहां स्वामी जी अगरानदी 16 साथ जाते हैं यह की करमपरा चलिया जैसे स्वामी भावानद मराज यहां पर आए तब से यह कारकरम का आयोजन जो है किस सन से शुरू हुआ और कब तक चलता रहेगा यहां स्वामी भावानद मराज जी 26 से ही कारकरम काल हुआ है जब से आया तब से कारकरम चल रहा है कि यह कारकरम चल रहा है या फिर उसके सांसा भंडारे का भी कारकरम चल रहा है भंडारे का ही भंडारे का जो आप इस प्रांगरम आये हैं इतनी घिर देख रहे हैं यह स्व आगबन होने वाला है उनके माजम से ये जो आग त्रिशूल दिवस का स्थापना होने वाला है तो क्या इसका रहस्त है और कब से प्रफणा चली आ रही है और कब तक अनुवर्फण चलती रहेगी तुछा सामें आप बिशले पतलब बिशले समय दाए सब दोजाराथ में स् हिंदु धर्म में और आशरम में हमारे इसको धुना कहते हैं तो स्थापना हुआ था इसी तिथी को इसी तिथी को भंडारा हो रहा है तो सर ये भंडारे के माजहम से लगभग कितने भक्त गण ऐसे हैं जो कि प्रसाद गहर करके अपने आपको धन्यमा मतलब प्रतास मानत कितने साल तक यह चलेगा पुछ इसके वारे अप बताईए जब तक आपर माराज रहेंगे हम लोग पर रहेंगे तब तक बंडारा अनवरत चलता रहेगा तो यह हमारे भक्त मतलब सी अगरांद महराज जी के भक्त हैं स्री राम गुपता इन्होंने अपना पर्चे बताय अभी मैं बगल में और भाई खड़े हैं मैं इसे वारता लाब करूँगा कि कब से इनका इसने लगा प्री अगरान महराजी के माधम से तो मैं इसे कुछ और बाते करूँगा सबसे पहले आप यह बताएए कि आप यहां कब से आएं दोजाराट से तो आए हैं भगवान यह भावान ने महराजिया है लेकि आप गाजी बुस्टिक से मिर्जा बुस्टि में कब आएं तभी से आ रहे हैं हम यह लाल लगन शेत्र म आ रहे हैं कि इस कार्कार्ण को लिए कि आप कब से आएं तो आप अकेले आया या परिवरे की साइवा करते हैं और तब से आपके जीवन में लगवक कितना परिवर्तन है बहुत परिवर्तन है हम लोग आगे बढ़ रहे हैं भगवान का क्रिपा है अपना कमा खा रहे हैं बढ़ियां से तो यह जो भंडारा चल रहा है आज लगवक कितनी पब्लिक आज भंडारे में समलित होगे लगवक 20,000 20,000 जनता की भोजन बना है हम लोग सब्जी पूरी खिलाने के लिए तो यह जो आप कैमरे के मादम से लेक रहे हैं यह विजय जादो हैं जो कि गाजीपूर जिला से बिलॉंग करते हैं और आज दो दिन पहले मिर्जियापूर डिष्टिक में आये हुए है भगवान स्री स्री अगरान महराजी की कारकरा में यह उपस्तित हुई हैं इनका कहना है कि जब से मैं इनके सानिती में जुड़ा तब से लेके आज तक किसी भी प्रकार का कोई समस्य हमारे जीवन में उत पर नहीं हुआ और लगवग आज भंडारे में लगवग 20,000 लोगों का भोजन ब दखल के दिखा दें किया प्रसाद में क्या क्याइओं मना हुआ ह प्रशाद के रुप में लोगों को परोशा जा रहा है मैं आपको यह दिखा रहा हूँ चटनी है बुनिया है सुकी सबजी है और यह कचोडी है जाए आज कारकन चल रहा है विशाल भंडारे का इसे क्या राज है अरे भिया महराजी का आज असना महाज भाया वक्त लोग सब परवचां सुन रहा है इसे बाज जा रहा है आज किन महात्मा का आगवन होने वाला है आपके सौमी अजान मराजी का आगवन होने साथ किसी कारान बस नहीं आ सके है सासे गरवट सा उनका मतलब कनफर्म है कि आज उनका सासे गरवट सा उनका सासे गरवट सा इसलिए नहीं तो अभी आपने बताया कि आज उनका स्वास में स्वासा कुछी दिकत होने की वज़े से आज में नहीं आ पा रहा है लेकिन उसके बावजूद भी यहां का कारक्रम है अन्वास चल रहा है नमबर एक कारक्रम चल रहा है तो क्या कहना चाहेंगे यहां की जनता और अभी आपने बताया कि आज महराजी का आगमन किसी कारणवस्त या उनके स्वास में कुछ दिकत होने के कारण आज उनका आवागमन नहीं हो पा रहा है लेकिन उसके बावजूद भी उनके द्वारा बताया गए गाइड्लाइन के माद्यम से उनके सिस्यों के माद्यम से यहां का कारक्रम है वो बिना किसी औरुद या बिना किसी रुकावर्ट के वो संपन ने किया जा रहा है आप कैमरे के मादने से देख भी पा रहा होंगे कि यहाँ पे लगातार भंडारे का आयोजन चल रहा है और लोग यहाँ पे लोग जो उनके भक्त हैं जो उनके चाहने वाले हैं जो उनको मन से मानते हैं यहाँ पे आके उनका प्रशाद ग्रहन कर रहा हैं और कामना भी कर रह कि महराज़ू के स्वास्त में असिग्र ऐस जो उनके अंदर इbuds्ण को रसान और आने वाले कल में यह फिर से एक अपना प्रब्द करें और लोग उनके अम्रित बचलों को सुने और अपने जीवन में उनके बातों को स्मर्ड करें फालो करें लागू करें अभी तक मैं आपके साथ जुड़ा रहा सत्यातरा नीज से जैकर की धरते से मैं भी आपको लाइप दिखा रहा था भावानन्द और अग्रानन्द महराजी के आगवन का उनके भं कर दो जागू करें जुड़ा लावानन्द महराजी के खादके से जागवन